हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ मैंने अपने गार्डन में क्या-क्या लगाया है और मैं अपनी gardening कैसे करती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, इस ट्रे में मैंने टमाटर लगाया है और ये मेरा काफ़ी बड़ा ट्रे है। और इधर मेरी कुछ तुलसी जी हैं, कुछ सूख गई हैं, तो मैं इनका भी कुछ करूँगी, आप लोग को दिखाऊँगी। और एक गमले में देखिए इधर देसी गुलाब लगा है जो बहुत ज़्यादा खिला हुआ है। मैंने सोचा इनको तोड़ लेती हूँ, नहीं तो ये झड़ जाएगा। और जानते हैं इसे रोज़ वाटर वगैरह ना बहुत बढ़िया बनता है देसी गुलाब से। इसके गुलकंद भी बनते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं खाने में। आप बना सकते हो अगर आपके पास देसी गुलाब है तो। देखिए इसका कलर कितना प्यारा है। और एक मेरे पास ना कश्मीरी गुलाब भी है जो मेरे टेरेस पे लगा हुआ है। ये देखिए कितनी सारी अभी कलियाँ भी इसमें आ रही हैं। अभी बहुत सारा फूल खिलने वाला है, इसमें फूल देने वाला है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इधर मेरे बुगनविलिया, इधर कुछ विंटर्स के मैंने अपने गमले रख दिए हैं इस पिलर्स के पास। और बोगनविलिया में देखिए दोबारा खूब सारी फ्लावरिंग शुरू हो गई है। एक बार विंटर्स में ना बहुत सारी फ्लावरिंग इसमें हुई थी, उसके बाद दोबारा ये अभी जब समर्स का सीज़न हुआ ना तो फिर से आ गई इसमें ढेर सारे फूल। और देखिए फ्रेंड्स नीचे मेरा लीची का पेड़ दिख रहा होगा, बहुत सारे उसमें फूल आ रहे हैं और आम में भी बहुत सारे फूल आए हुए हैं। कभी मैं आप लोग को नीचे का भी दिखाऊंगी अपना गार्डन। ये ट्रे मैंने खाली कर दिया था, इसमें मैंने चौराई लगाया है। और देखिए इधर ये खाली है अभी, इसमें मैंने बाद में धनिया लगाया था। तो देखिए दो दो लीव्स के, तीन तीन लीव्स के हो गए। बहुत बढ़िया हुई है धनिया, ये बाद तक मुझे मिलेगी, अप्रैल तक हो सकता है इसकी harvesting मुझे मिले। अभी धनिया तो मेरे पूरे गार्डन में कहीं ना कहीं अपने आप से निकले हुए हैं। और देखिए इसमें मैंने कुछ palak लगाया था और इधर मेरा प्याज लगा हुआ है, इसको भी मैंने बीज से उगाया था, फिर बाद में मैंने लगा दिया है। और कुछ इधर प्याज लगे हुए हैं। और इस ट्रे में मेरा बैगन लगा हुआ है, ये बड़ा वाला बैगन है, भरते वाला बैगन है। और अब फिर से गर्मियाँ शुरू हो गई ना, तो फिर से इसमें ढेर सारे मतलब कलियाँ बनने लगी हैं और फल भी बनने लगे हैं। और अभी मुझे इसमें भी थोड़ा सा खाद वगैरह डालना है ताकि थोड़ा और अच्छे से ये प्लांट्स ग्रो करे, इसकी ग्रोथ अच्छी हो। इधर मेरा ये नींबू का पौधा है, इसमें भी देखिए एक डाल में फूल आ रहे हैं। और ये मेरा संतरे का है, इसमें इतनी ज़्यादा फूल आ रहे हैं ना, थोड़े छोटे छोटे फ्रूट्स भी लग गए। इधर नींबू है, कुछ इधर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं। और ये देखिए मैंने सीड लगाया था ना, सीडलिंग, छोटे छोटे देखिए पौधे निकल आए हैं दो दो लीव्स के। इधर मेरा पुदीना फिर से हरा भरा हो गया है और कुछ पौधे तैयार हो गए हैं इधर सब्जियों के मेरे। और ये मेरा अमरूद है, देखिए इसकी कटिंग कर दी थी ना, इसमें भी लग रहा है बर्ड्स आ रही है और एक अमरूद अभी भी लगा हुआ है। और इधर मेरा ये स्टार फ्रूट्स है, इसमें भी लगे हुए हैं और इसमें भी फिर से फ्लावरिंग शुरू हो गई है फ्रेंड्स, ये देखिए अभी लगे भी हुए हैं ढेर सारे। तो आज मैंने अपने गार्डन में बहुत सारा काम भी किया है क्योंकि समर्स आ रहा है ना, तो समर्स के जो भी vegetables है मुझे ग्रो करने हैं। तो जो जो ट्रे मेरी खाली हो रही थी तो उसमें जो फालतू के पौधे हो गए थे तो उसको हटाना भी था, तो उसको हटाया। और ये ट्रे मैंने खाली किया था एक दिन, तो इसमें मैंने आज अपनी तुरई लगा दिया है। तीन तुरई मैं इस ट्रे में लगाऊंगी। देखिए मैंने अपने पौधे तैयार कर लिए थे बीज से।
तो तीन तीन चार चार लीव्स के हो गए तो मैंने सोचा इसको ट्रांसप्लांट कर देती हूँ। शाम के समय ही मैंने ट्रांसप्लांट किया है। थोड़ा थोड़ा गड्ढा करके ना उसमें बहुत ही मतलब केयरफुली लगा दिया है अपने पौधे। और जब इसको जगह मिल जाएगी अपनी ना तो बहुत अच्छे से ये ग्रोथ होने लगेगा। जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ेंगी तो पौधे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। देखिए, इस तरह से मैंने लगा दिया है और पानी दे दिया है। कोई भी अगर पौधा ट्रांसप्लांट करें ना तो शाम के समय करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इस तरह से मैंने कर दिया बिना उसके रूट को ख़राब किए हुए अच्छे से पैकेट से निकाल के लगा दिया है फ्रेंड्स। इस तरह से आप भी लगा सकते हो। तो ये ट्रे में देखिए, इस ट्रे में भी मेरे प्याज लगे हुए और इधर सेम लगा हुआ है। अभी मैं इसको हटाऊँगी नहीं क्योंकि ये सेम में ढेर सारी फ्रूटिंग हो रही है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इधर मेरा गाजर है तो आज मैंने गाजर को भी बहुत सारा निकाल दिया है क्योंकि इसका सीज़न अब समझिए चला ही गया, नहीं हार्वेस्ट करेंगे ना तो हार्ड हो जाएगा गाजर ये। तो मुझे ट्रे सब धीरे धीरे अपनी खाली करनी है। तो आज मैंने आधा गाजर निकाल दिया, अभी आधा छोड़ दिया था। तो इस तरह से मैंने गाजर को भी ढेर सारा निकाला। ये देखिए इतनी गाजर मुझे मिली है अभी। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मेरी तैयारी हो रही है गर्मियों की। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं अपनी कौन सी vegetables किस ट्रे में लगाऊँ। ये देखिए इतनी गाजर मुझे मिली है। मैं भिंडी कहाँ लगाऊँ, तुरई कहाँ लगाऊँ। तो जनरली तुरई, लौकी, कद्दू वगैरह जो भी बेल वाली सब्जियाँ होती हैं ना, उसको आप थोड़े से बड़े ग्रो बैग या बड़े मतलब ट्रे वगैरह में लगाएँगे ना तो उसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। मैं तो अपने बड़े वाले ट्रे में लौकी, तुरई लगाऊँगी, हमेशा लगाती हूँ ना तो उसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और बहुत सारी तुरई या लौकी भी मिलती है खाने को। तुरई तो बहुत सारी मुझे मिलती है और तुरई मुझे ज़्यादा पसंद भी है। और देखिए उसके बाद मैंने ढेर सारे अपने टमाटरों की भी harvesting की है। चेरी टमाटर हैं, बड़े वाले टमाटर हैं, मुझे टमाटर रोज़ मिल रहे हैं, ढेर सारे टमाटर मिल रहे हैं फ्रेंड्स। तो आपको मेरा गार्डन कैसा लगता है ज़रूर कमेंट्स किया करें फ्रेंड्स। गार्डन में बहुत सारे ऐसे भी काम होते हैं जो वीडियो में नहीं मत, मतलब मैं दिखा पाती हूँ फ्रेंड्स। तो आप लोग भी ज़रूर gardening करो, बड़ा ही मतलब अच्छा लगता है, मन को सुकून मिलता है और ऑर्गेनिक सब्जियाँ भी खाने को मिलती हैं। तो आप ज़रूर gardening करो, गर्मियों से शुरुआत कर सकते हो। लौकी, तुरई, भिंडी, करेला जो आपको पसंद हो आप उसको लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताना मेरा मतलब गार्डन कैसा लगा आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स आज की harvesting है, कैसी लगी। Okay friends, bye bye.